K. Rowling की सफलता को देखते हुए, वह उस व्यक्ति का एक प्रमुख उदाहरण है जिसने अपनी कड़ी मेहनत के माध्यम से सफलता अर्जित की है, तब भी जब समय कठिन था। अपनी शानदार हैरी पॉटर पुस्तक श्रृंखला के लिए प्रसिद्ध, जो आज भी लोकप्रिय है, राउलिंग एक प्रमुख लेखिका हैं जो अंग्रेजी सीखने वाले छात्रों की प्रगति में योगदान देती हैं। उनकी किताबों का तिहत्तर भाषाओं में अनुवाद किया गया है, लाखों प्रतियां बिकी और किताबों और फिल्म रूपांतरणों के माध्यम से अरबों डॉलर कमाए गए। हालाँकि, वह असफल होने की बात स्वीकार करती है, हर सामान्य मानक के अनुसार, मैं सबसे बड़ी असफल थी जिसे मैं जानती थी। लेकिन ऐसा क्यों है? उसकी यात्रा जब वह हैरी पॉटर की सर्वप्रसिद्ध पुस्तक श्रृंखला बना रही थी, तो कुछ नोट्स बनाना और उससे प्रेरणा लेना उतना आसान नहीं था। आज वह जिस निर्विवाद सफलता पर हैं, उसे बनने में वर्षों की लगन लगी। जब राउलिंग को हैरी पॉटर का विचार पता चला, तब उनकी मां की विनाशकारी मृत्यु के कारण उन्हें अपने काम से दूर कर दिया गया, जिसके कारण अंततः उनका काम रुक गया, क्योंकि वह लंबे समय तक भावनात्मक रूप से संघर्ष करती रहीं। जैसे जैसे वह अपनी यात्रा आगे बढ़ाती गई, उसने एक वर्ष के लिए पुर्तगाल में अंग्रेजी पढ़ाने की नौकरी की, जहां उसने विदेश में अपने उद्यम से लौटने तक पहली हैरी पॉटर पुस्तक तैयार करने का लक्ष्य रखा। लेकिन सब कुछ वैसा नहीं हुआ जैसा उसने आशा की थी। न केवल वह किताब के लिए अपनी पहली समय सीमा तक नहीं पहुंची, बल्कि प्यार में पढ़ने और बाहर निकलने के बाद, उसने बिना नौकरी, बिना तैयार उत्पाद और दो बच्चों के पालन पोषण के साथ अपनी बेटी को अकेले ही पाला। चूंकि वह अपने मानसिक स्वास्थ्य से जूझ रही थी, इसलिए वह बेरोजगारी लाभ पर निर्भर थी और उसने अपनी किताब फिर से शुरू की। उनकी सफलता। अपने जीवन की शुरुआती असफलताओं के बाद उन्हें फिर से वही करने में सुकून मिलने लगा जो उन्हें पसंद था, यानी लेखन। उन्हें अपनी लेखन क्षमताओं में पहले जैसी खुशी मिलने लगी और उन्हें पता चला कि उन्हें किसी बात से डरने की जरूरत नहीं है, जिसे उन्होंने अपने लेखन में बखूबी दर्शाया। उनकी रचनाएं कैसे प्रकाशित हुईं, इसकी यात्रा। राउलिंग ने तीसरा अध्याय पूरा करने के बाद अपनी रचनाएं प्रकाशकों को भेजने का फैसला किया, लेकिन उन्हें इस तथ्य का सामना करना पड़ा कि उन्हें अस्वीकृति पत्रों से भरा मेलबॉक्स मिल रहा था। हालांकि, इससे वे नहीं रुकीं। उन्होंने अपनी पांडुलिपि बारह अलग अलग प्रकाशकों को भेजी और वास्तव में, उन सभी ने उसे अस्वीकार कर दिया। हालांकि, आखिरकार, ब्लूम्सबरी प्रकाशन कंपनी पांडुलिपि पढ़ने के लिए बैठी, और प्रकाशक की आठ वर्षीय बेटी ने भी। जब वे साथ साथ पढ़ रहे थे, तो छोटी लड़की को ये बहुत पसंद आया और उसने पूरी किताब पढ़ने की भीख मांगी, और इसी प्रतिक्रिया के कारण प्रकाशक उसके उपन्यास को प्रकाशित करने के लिए सहमत हो गए। वह सफलता जिसका उसे इंतजार था। हालांकि, उन्हें चेतावनी दी गई थी कि उन्हें अभी भी एक दिन की नौकरी करनी होगी क्योंकि वह पर्याप्त पैसा नहीं कमा पाएंगी। हैरी पॉटर और सॉर्सरर्स स्टोन के प्रकाशन के बाद उन्होंने उन्हें गलत साबित कर दिया।
उनकी जिंदगी बदल गई। J k Rowling एक बेरोजगार अकेली मां से सबसे ज्यादा बिकने वाली लेखिकाओं में से एक बन गईं, लेकिन ज्यादातर कहानियों की तरह ये रातों रात नहीं हुआ। उन्हें अस्वीकृति का सामना करना पड़ा और लगातार सफलता के लिए प्रयास करना पड़ा। यही वजह है कि वह हर उस बच्चे के लिए एक मजबूत प्रेरणा है जो शायद सोचते हैं कि वे अपने सपनों को पूरा करने के लिए संघर्ष कर रहे हैं। उन्होंने खुद काम किया इससे पहले कि कोई उन्हें नोटिस करे, लेकिन उस अभ्यास के साथ, अंतर्निहित अस्वीकृति के साथ खुद को मजबूत करने के साथ, यही वह चीज़ है जिसने उन्हें अविस्मरणीय बना दिया है। कोई फर्क नहीं पड़ता कि यह कौन पढ़ रहा है, अगर आपके पास कोई सपना या जुनून है लेकिन आपको लगता है कि आपको अस्वीकृति की भावना मिल रही है, हार मत मानो।